हेलो फ्रेंड्स, अपने चैनल पे हम आपका स्वागत करते हैं। Welcome to my channel. Friend, आज मैं जो पॉट दिखा रही हूँ, इस पॉट को मैंने किचन वेस्ट से ही निकला मटेरियल से ही बनाया है। फ्रेंड, देख के ये कितना खूबसूरत लग रहा है। ज़रूरी नहीं कि अगर आपको गार्डनिंग करना है या पौधों का शौक़ है तो हर चीज़ महँगी ही रहेगी तभी आपका पॉट सुंदर लगेगा या आपका रूम सुंदर लगेगा या आपका गार्डन सुंदर लगेगा। ऐसा नहीं फ्रेंड, अगर आप west material से भी अगर कोई चीज़ बनाते हैं तो भी पॉट बहुत सुंदर लगता है। फ्रेंड, इस तरीके का पॉट बने हुए मार्केट में भी मिलते हैं। फ्रेंड, मैं इसको बनाई कैसी हूँ, मतलब इसको मैंने किस तरीके से कटिंग किया है, कैसे बनाया है और कैसे मैंने इसको सजाया है, आज इसी टॉपिक पे बात करेंगे। फ्रेंड, अगर मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि हर घर में ये वेस्ट चीज़ें निकलती रहती है। वो अपने रूम को, अपने टेबल पे कहीं भी इस तरीके से पॉट को सजा सकता है। फ्रेंड, देखने में सुंदर लगे वही चीज़ मैं काम करती हूँ। फ्रेंड, देख सकते हैं ये है मेरा च्यवनप्राश का डिब्बा। मेरे यहाँ च्यवनप्राश का यूज बहुत ज़्यादा होता है। च्यवनप्राश का डिब्बा जब खाली हो जाता है तो ही मैं उसका यूज करती हूँ। फ्रेंड, इसको बनाना भी बहुत आसान है। ये जो च्यवनप्राश के डिब्बे पे जो ये प्लास्टिक लगा है फ्रेंड, ये प्लास्टिक मुझे पसंद नहीं आता। फ्रेंड देखिए, हटाने के बाद ये वाइट डिब्बा कितना सुंदर लग रहा है। तो जिसको मुझे कटिंग करना है उसको पहले आपको पन्नी हटानी है। पन्नी हटाने के बाद ही इसको कटिंग करेंगे तो आसानी से आपका ये प्लास्टिक का डिब्बा है कट जाएगा। फ्रेंड, मैंने क्या किया कि जैसे बहुत लोगों की शिकायत होती कि इसकी पन्नी हटती नहीं जल्दी, तो फ्रेंड इसका पन्नी हटाने का बहुत आसान तरीका, बहुत आसानी से इसकी पन्नी हट जाएगी, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेंड देख सकते हैं कितना आसानी से मैंने हटाया, कोई भी इसमें निशान नहीं है। कुछ पन्नियाँ ऐसी होती कि चिपकी होती हैं, अगर चिपकी हो तो हल्का सा उसको गर्म करके निकालेंगे तो वो भी निकल जाएगी। लेकिन फ्रेंड ये जो डिब्बा है इसका जो पन्नी है वो पन्नी चिपका हुआ नहीं है, इसलिए आसानी से निकल जाएगा। फ्रेंड आपको करना क्या है, नीचे साइड से आपको एक चक्कू से इस तरीके से पन्नी को थोड़ा फाड़ लेना है। फ्रेंड मैं एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ इसलिए आपको दिखा रही हूँ। इस तरीके से पन्नी फाड़ेंगे तो आपको देखिए इस तरीके से हटाते जाएंगे तो आपकी पन्नी आसानी से निकल जाएगी डब्बे से और डिब्बा बिल्कुल साफ़ सुथरा दिखने लगेगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं कैसे हटा रही हूँ। फ्रेंड बहुत आसानी से निकल भी जाता है और पॉट भी खूब सुंदर दिखेगा, जब बिल्कुल कोई दाग नहीं होगा, एकदम वाइट दिखेगा। तो तो देख लीजिए फ्रेंड, ये बिल्कुल आसानी से ये डब्बे से पूरा पन्नी हट गया और ये बिल्कुल वाइट हो गया। फ्रेंड ये वाइट हो गया। अब इसको मुझे कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद फ्रेंड कैसे सजाऊंगी मैं, बिल्कुल फ्री में, कम खर्च में, जब चाहे तब आप बदलते रहिए, इसको सजाते रहिए। कोई भी वाइट चीज़ें होती है अगर उसी में कोई भी कलर आप लगाते हैं तो सुंदर ही दिखेगा।
तो फ्रेंड, मैं कलर भी नहीं लगाती हूँ। कलर इसलिए नहीं लगाती हूँ कि जितने का मैं कलर ख़रीदूँगी, फिर इसको पेंट करूँगी, उससे कम खर्च में मेरा पॉट और अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो अभी फ्रेंड मैं कटिंग कर लेती हूँ अपने पॉट की। देख सकते हैं फ्रेंड, तीन है, मैं दो की कटिंग करूँगी। अभी एक मेरा च्यवनप्राश खाली नहीं हुआ है। फ्रेंड, आप तीनों देख के आप समझ गए कौन सा पॉट बनाने के लिए अच्छा लगेगा। अब इसमें मुझे निशान लगाना फ्रेंड, यहाँ से मैं निशान लगाऊँगी। निशान इसलिए लगाऊँगी, अगर निशान नहीं लगाऊँगी तो टेढ़ी डिजाइन हो जाए, मतलब कटिंग टेढ़ी हो जाएगी तो देखने में कम अच्छा लगेगा। तो कोशिश करिए कि जब भी आप कटिंग करिए तो इसमें एकदम अच्छे से निशान लगा लीजिएगा। जहाँ से आपको कटिंग करना है उस पर आप पेन से, स्केच पेन से या किसी भी चीज़ से आप इस पर निशान लगा सकते हैं उसको काटने के लिए। फ्रेंड, आप कहीं से भी थोड़ा आपको साइज बड़ा रखना है तो ऊपर से काटिए, अगर छोटा रखना है तो नीचे से काटिए। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैंने दोनों पॉट में, डब्बे में मैंने अच्छे से निशान लगा लिया है। अब मैं इसको कटिंग करूँगी। देख सकते हैं फ्रेंड कितना आसानी से कट रहा है। केवल एक बार मैंने चक्कू को गर्म किया है और उसके बाद मैंने इस पर रख दिया है। फ्रेंड एक बार अगर गर्म कर देते हैं थोड़ी सी जगह बन जाती है, उसके बाद आप इसको जैसे आ, कोई चीज़ कटिंग करते हैं उस तरीके से आराम से कटेंगे, कट जाएगा। ये अगर बड़ी कैंची है तो उससे भी आसानी से कट जाएगा, कोई मेहनत नहीं है फ्रेंड। मैं नीचे कपड़ा इसलिए रखी हूँ क्योंकि ये डिब्बा है, एक हाथ से वीडियो बना रही हूँ तो ये हाथों से फिसल रहा था, इसलिए फ्रेंड मैं इसको कपड़े के ऊपर रख के कटिंग कर रही हूँ। तो फ्रेंड देख सकते हैं कट करके मेरा ये पॉट सुंदर से तैयार हो गया है। और कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड। आप जब भी अगर पॉट बनाना हो तो उसकी पन्नियाँ हटा दीजिए, कोई भी कोई भी पॉट हो। फ्रेंड अब बचता है इस पॉट में मुझे होल करना है। देख सकते हैं फ्रेंड कटिंग के बाद ये अलग हो गया है और कितना खूबसूरत सा मेरा ये पॉट तैयार हो गया है। फ्रेंड इसको होल करना है मुझे पीछे से, आप कोई भी गर्म चीज़ लेकर के होल कर सकते हैं, आसानी से हो जाएगा। फ्रेंड बात आती आप पॉट को सजाने के लिए। फ्रेंड सजाने के लिए आप पॉट को पेंट यूज़ करते हैं, नेल कलर यूज़ कर कर सकते हैं, कुछ भी आप यूज कर सकते हैं इस पॉट में। लेकिन फ्रेंड मैंने इसको सजाने के लिए देख सकते हैं आप, मैंने स्टिकर का यूज़ किया है। कोई भी मार्केट में आपको स्टिकर मिल जाएगा फ्रेंड, दीपावली वगैरह में तो बहुत अच्छे अच्छे स्टिकर मिल जाते हैं। अगर उन स्टिकर को आप लगा करके पॉट को सजाते हैं तो बहुत ही सुंदर लगेगा। फ्रेंड जब भी आपको पसंद नहीं आया इसको उखाड़ के दूसरा स्टिकर पॉट में लगा सकते हैं। तो मैं बहुत कम भरा हुआ मेरा पॉट दिखे, इसलिए मैं एक एक स्टिकर अपने पॉट में लगा रही हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड ये स्टिकर लगाने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। तो इस तरीके से आप सबसे सस्ता और सबसे अच्छा पॉट तैयार कर सकते हैं अपने घर में। इसको डाइनिंग टेबल पे, सेंटर टेबल पे, कॉर्नर में कहीं भी अपने रूम में रखिए, ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा फ्रेंड। आपकी मर्जी, जैसा चाहे वैसा स्टिकर आप अपने पॉट में लगा के सजा सकते हैं, पेंट कर सकते हैं फ्रेंड। जितने का हम पेंट खरीदेंगे उससे कम में हमारा स्टिकर से ही काम चल जाएगा। तो मेरी वीडियो कैसी लगती है फ्रेंड, अगर अच्छी लगती है तो और दोस्तों में ज़रूर।